Pakistan के पूर्व राष्ट्रपति Pervez Musharraf का आज निधन हो गया। दुबई में उन्हें इलाज के दौरान उस वक्त वेंटिलेटर पर डाल दिया गया जब उनकी स्थिति बेहद नाजुक हो गई और उसके बाद खबर आई कि उनका निधन हो गया। आपको बता दें कि Pervez Musharraf लंबे वक्त से बीमारी से जूझ रहे थे, उनका इलाज चल रहा था और वो दुबई में ही अपना इलाज करा रहे थे। इस दौरान आज ही खबर आई थी कि उन्हें वेंटिलेटर पर डाला गया है और अब खबर आई है कि उनका निधन हो गया है। उनका परिवार जल्द ही उनसे मिलने के लिए दुबई पहुंच रहा है, ऐसी भी खबरें हैं। आपको बता दें कि Pervez Musharraf जो हैं वो 1999 में सैन्य विद्रोह के बाद Pakistan की सत्ता पर काबिज हुए थे और उसी वक्त कहा जाता है कि Pervez Musharraf ने भारत के खिलाफ प्लानिंग की थी और Pervez Musharraf ही वो व्यक्ति थे जिन्होंने भारत के खिलाफ करगिल की साजिश रची, करगिल का युद्ध लड़ा और ये सब कुछ करने वाला व्यक्ति आज इस दुनिया को अलविदा कह चुका है। Pervez Musharraf की का निधन हो गया है। आपको बता दें कि Pakistan में इन पर राजद्रोह का केस चल रहा था, जिसके बाद इन्हें ये कहा गया था कि जब इन्हें फांसी दे दी जाएगी तब इनके लाश को घसीट कर लाया जाएगा और चौराहे पर लटकाया जाएगा। लेकिन अब उनके निधन के बाद क्या कुछ होगा ये देखने वाली बात होगी। आपको बता दें कि Pervez Musharraf अब हमारे बीच नहीं रहे हैं। Pervez Musharraf से जुड़ा एक मशहूर किस्सा भी है कि इनको कोर्ट ने कहा था कि इनके मरने के बाद भी इनको फांसी दी जाएगी। ऐसा आमतौर पर सुनने को नहीं मिलता, पर Pakistan की कोर्ट ने ऐसी सजा इनको सुनाई थी। Pakistan के पूर्व राष्ट्रपति और पूर्व सेनाध्यक्ष Pervez Musharraf को राजद्रोह के जुर्म में Pakistan की एक कोर्ट ने कहा था कि अगर उनकी मौत हो जाती है किसी अन्य वजह से फिर भी उनको फांसी दी जाएगी। दरअसल कहा गया ये था उनके फैसले में कि अगर फांसी से पहले Pervez Musharraf की मौत हो जाती है तो भी इस्लामाबाद के एक चौराहे पर तीन दिन तक उनकी लाश फंदे पर लटकानी होगी। किसी को फांसी की सजा दी जाए और वो फांसी पर लटकने से पहले ही मर जाए तो ऐसी सूरत में क्या होता है, ये अजीब सा सवाल इस वक्त पूरे Pakistan में चर्चा का विषय बना हुआ था और तब से ही लगातार सेना और अदालत जो है वो आमने सामने थी। आपको बता दें कि Pervez Musharraf पर राजद्रोह का मुकदमा चल रहा था। ये जो मामला था वो साल 2007 का था, जब 3 नवंबर को मुशर्रफ ने Pakistan में इमरजेंसी लगा दी थी। उनके ऊपर ये मामला दर्ज हुआ था दिसंबर 2013 में, जब नवाज शरीफ वहां सत्ता में लौटे। ये वही नवाज शरीफ थे जिनसे सत्ता छीनकर मुशर्रफ पावर में आए थे। कोर्ट में मामला लंबा चला और इस बीच मार्च 2016 में मुशर्रफ इलाज करवाने की बात कहकर देश छोड़कर बाहर चले गए, इस वायदे के साथ कि वो वतन लौट कर आएंगे। Pakistan छोड़ने के पहले मुशर्रफ ने मीडिया से कहा था कि मैं कमांडो हूं और अपने वतन से मोहब्बत करता हूं, कुछ हफ्तों या महीनों में लौट कर आ जाऊंगा। मगर मुशर्रफ अपने वादे से फिर गए और फिर कभी वतन वापस नहीं लौटे और आज खबर आई कि मुशर्रफ का निधन हो गया।